Menstruation period का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Menstruation period को हिंदी में मासिक धर्म काल कहते हैं, यानी कि ये महिलाओं को हर महीने होने वाला एक पीरियड होता है, यानी कि जो भी महिलाओं के शरीर में एग्स बनते हैं वो एग्स अगर फर्टिलाइज नहीं हो पाते हैं तो फिर वो एक निश्चित समय के बाद जो है वो शरीर से बाहर निकल जाते हैं, तो उसी समय को Menstruation period कहा जाता है। इसे हिंदी में मासिक धर्म कहते हैं और इसका जो समय है वो आमतौर पर तीन दिन से सात दिन तक होता है, यानी कि जो भी वो अनफर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं वो जब शरीर से बाहर आते हैं तो वो लगातार फिर तीन से सात दिन तक वो बाहर आते रहते हैं। इसी समय को मासिक धर्म या Menstruation period कहते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि मासिक धर्म के दौरान महिलाएं थकान महसूस कर सकती हैं, तो आप कह सकते हैं women may feel tired during menstruation period. या अगर आप ये कहना चाहें कि मासिक धर्म एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, तो आप कह सकते हैं menstruation is a natural process. या अगर आप ये कहना चाहें कि मासिक धर्म के समय साफ सफाई का ध्यान रखना ज़रूरी है, तो आप कह सकते हैं it's important to maintain hygiene during the menstruation period.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।